नौ महीने बाद कब्र से निकाला गया शव, फिर से होगा पोस्टमार्टम। पांच दिनों बाद लापता युवक का कुएं से मिला था शव। मामला सरपतहा थाना क्षेत्र के भिवराहा कला गांव का है। बीते साल 19 दिसंबर 2021 को राजेश गौतम घर से निकला था, लेकिन घर नहीं लौटा। परिवार वालों ने काफी खोजबीन की, लेकिन नाकाम रहे। 30 दिसंबर को थाने पर इसकी लिखित सूचना दी गई। पुलिस ने गुमशुदगी का मुकदमा दर्ज कर मोबाइल लोकेशन ट्रेस कर युवक की तलाश शुरू की। पाँच दिन बाद 4 जनवरी 2022 की रात में सरपतहा थाना क्षेत्र के कसियापुर गांव स्थित नट बस्ती के पास कुएं में एक व्यक्ति के शव मिलने की सूचना मिली। शव के चेहरे पर चोट के निशान थे और शव छत बिछत अवस्था में पड़ा था। राजेश गौतम के परिजनों को भी सूचना दी गई। परिजनों ने शव की पहचान राजेश गौतम के रूप में की। पुलिस ने शव का पोस्टमार्टम कराया। इसके बाद परिजन अंतिम संस्कार नहीं कर रहे थे। उनका कहना था कि बेटे की हत्या की गई है तो निष्पक्ष जांच की जाए, इसके बाद ही अंतिम संस्कार करेंगे। अधिकारियों की सहमति के बाद परिजन माने। इसके बाद घर के पास ही खेत में राजेश गौतम के शव को दफना दिया गया। परिजनों ने युवक की हत्या की आशंका जाहिर की थी। मामला प्रेम प्रसंग से भी जोड़कर देखा जा रहा था। पुलिस की विवेचना से असंतुष्ट परिजनों ने निष्पक्ष जांच के लिए अनुसूचित जाति आयोग समेत व उच्च अधिकारियों से अपील की थी। इसके बाद मामले की जांच अपर पुलिस अधीक्षक से कराने और शव के पुनः पोस्टमार्टम का आदेश दिया गया। एसडीएम न्यायिक कुणाल गौरव और चिकित्सकों की टीम आज घटनास्थल पर पहुंची। पुलिस बल की मौजूदगी के बीच जमीन की खुदाई कराकर शव को बाहर निकाला गया। एसडीएम ने कहा कि शव का पोस्टमार्टम फिर से कराया जाएगा, फिर से जांच पड़ताल की जाएगी, जो भी होगा उसके आधार पर कार्रवाई की जाएगी।